हाय एवरीवन, मैं vartika स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो nios summary की आज हमारी नेक्स्ट क्लास है जिसमें हम लोग 507 कोर्स का यूनिट 2 करेंगे। ठीक है, इससे पहले हमने 501, 502 एंड 506 कोर्स को कंप्लीट कर लिया है। अगर वो वीडियोस आपने नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप फॉलो कर सकते हैं। ये जो nios summary है ये DSSSB के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, उसके अलावा अदर टीचिंग एग्जाम्स के लिए भी इम्पोर्टेंट है, तो आप इनको आसानी से पढ़ सकते हैं। बहुत ईजी ईजी से नोट्स हैं, मतलब छोटे-छोटे नोट्स हैं। और, अ, पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी वीडियो, लेकिन पीडीएफ पढ़ने से पहले वीडियो ज़रूर देख लिया करें, क्योंकि हर एक इंसान का नोट्स बनाने का तरीका अपना अपना होता है। ठीक है, वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक एंड कमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि थोड़ा सा तो फ़ायदा दे ही सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के चैप्टर का नाम है हमारा समुदाय एवं विद्यालय। ये सारे, ये जो ब्लॉक है काफ़ी इजी सा ब्लॉक है, तो आपको बहुत इसमें याद करने का नहीं है, लेकिन हाँ इस चैप्टर में आपको लाइफ स्किल याद करनी होंगी। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो फिर वो अच्छे से एकदम याद कर लीजिएगा कि 10 लाइफ, लाइफ स्किल होती हैं, उन लाइफ स्किल के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले हम जानते हैं, सबसे पहला पॉइंट है, अरस्तु ने सर्वप्रथम क्या कहा था कि समुदाय को साझा मूल्यों वाले लोगों का समूह कहा था। मतलब जो कम्युनिटी है, कम्युनिटी के बारे में कल हमने वीडियो में जाना था कि कम्युनिटी क्या होती है, जो आपकी एक निश्चित क्षेत्र में होती है, जिनकी एक, आ, जो समझ होती है, जो निश्चित क्षेत्र में कुछ लोग होते हैं जिनकी कल्चर सेम होता है, जिनकी समझ सेम होती है, जिनके मतलब, अ, पहनावा सेम होता है, इस तरीके से ये, ये हो जाता है कम्युनिटी या समुदाय। अब ये जो समुदाय है, समुदाय को इन्होंने कहा था, अरस्तु ने कहा था कि ये साझा मूल्य यानी कि इनके कॉमन, अ, शेयर्ड वैल्यूज़ का एक समूह होता है। ठीक है, समुदाय के तीन प्रकार कौन-कौन से हैं? समुदाय के तीन प्रकार हैं, भौगोलिक जो जियोग्राफिकल हो जाएगा, मानव जातीय या रिलीजियस हो जाएगा, और धार्मिक, और साझा परिवार, अ, जो शेयर्ड फैमिली या फिर, अ, शैक्षिक संबंधों पर बेस्ड। अब इनको बारी-बारी से समझते हैं। समुदाय, भौगोलिक समुदाय का मतलब है जिन, जिनकी जैसे भौगोलिक स्थिति के अकॉर्डिंग, अगर कोई पहाड़ों पर रह रहे हैं तो उनकी भौगोलिक स्थिति वो हो गई, मतलब क्षेत्र के अकॉर्डिंग, उनकी जहाँ जो जिस स्थान पे वो निवास करते हैं उसके अकॉर्डिंग। दूसरा हो जाता है धार्मिक, उनके धर्म के अकॉर्डिंग या उनकी जाति के अकॉर्डिंग वो समुदाय हो जाता है। थर्ड हो जाता है साझा परिवार। ये जो साझा परिवार या जो शैक्षिक संबंध है, ये जो, अ, अ, समुदाय होते हैं, ये विशेषता जो, अ, बच्चों के, अ, शिक्षा से संबंधित चीज़ों पे कॉमन, अ, पॉइंट रखते हैं या कॉमन, कॉमन वैल्यूज़ उनकी होती हैं। तो ये आपका हो गया थर्ड वाला। अब यहाँ पे, अ, हम जानते हैं, इससे पहले हम कुछ पॉइंट समझ लेते हैं जो आपको पता होना चाहिए, मैंने लिखा नहीं कि समुदाय को कैसे समझें। अगर एज ए टीचर हमें समुदाय को, सोसाइटी को समझना है या फिर कम्युनिटी को समझना है, कैसे समझेंगे हम? हम क्या करेंगे, हमको ज़्यादा से ज़्यादा इंट्रैक्शन करना पड़ेगा सोसाइटी के साथ या कम्युनिटी के साथ, उनकी जो संस्कृति है, उनके जो कस्टम्स हैं, है ना, उनको हमको क्या करना पड़ेगा, उनको उनके प्रति संवेदनशील होना पड़ेगा। सीटेट के टाइम में आपने ये वर्ड बहुत सुना होगा, सेंसिटिव टू, uh, द वैल्यूज़ और द नॉर्म्स और द, uh, कल्चर ऑफ, uh, that, uh, स्टूडेंट, जो भी स्टूडेंट किसी अगर कम्युनिटी से आ रहा है तो उसको हमें मजाक नहीं उड़ाना है, तो उसके प्रति हमें संवेदनशील होना है। उनके जो उत्सव हैं, जो फेस्टिवल मनाए जाते हैं, उनके बारे में जानना है। तो इससे क्या होगा, इंट्रैक्शन बढ़ता है, तो आप कम्युनिटी को और अच्छे से समझ पाएंगे। तो अगर ऐसा कुछ ऑप्शन आता है तो आप आसानी से कर लेंगे कि कैसे हम समुदाय को समझ सकते हैं। तो उनके प्रति संवेदनशील होकर के, उनके जो दूरियां हैं उनको मिटा करके, इंट्रैक्शन कर करके, उनके जो नेता हैं, जो उनकी कम्युनिटी के जो नेता हैं उनसे मिल करके, मिलने की कोशिश करके, इस तरीके से। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ऐसे आ जाएगा कि स्थानीय समुदाय में विविधता के क्या कारण हैं। जो लोकल कम्युनिटी है उसमें इतनी डाइवर्सिटी, उनकी जो विविधता होती है उनमें भी क्यों इतनी होती है, तो उनकी जनसंख्या की वजह से, पहला पॉइंट, उनकी लैंग्वेज की वजह से। अरे भाई एक कम्युनिटी है, ये कम्युनिटी है, दूसरे से कैसे भिन्न है, इनकी भाषा अलग है, इनकी भाषा अलग है, ठीक है। धर्म की वजह से हो सकता है ये हिंदू धर्म को मानते हैं, ये मुस्लिम धर्म को मानते हैं। उनका जो सामाजिक गठन है, उनका जो सोशल स्ट्रक्चर है वो डिफरेंट हो सकता है। जनसंख्या की समग्र आर्थिक स्थिति, मतलब उनके जो आर्थिक स्थिति है, हो सकता है कि ये जो कम्युनिटी है ये रिच, इनमें ये पैसे से तो बहुत समृद्ध है, ये समृद्ध कम्युनिटी है, लेकिन ये नहीं है। तो इस तरीके से ये डाइवर्सिटी देखी जाती है। उनका सांस्कृतिक तरीका अलग-अलग होता है, तो ये विविधता होने के कारण होते हैं, ठीक है। अब डेलर कमीशन थे, डेलर कमीशन 1996 में इन्होंने कहा था कि शैक्षिक सुधारों की सफलता में बहुत बड़ा योगदान स्थानीय समुदाय का होता है। जो लोकल कम्युनिटी होता है उसका बहुत बड़ा योगदान होता है जो एजुकेशन रिफॉर्म्स हैं उनमें। शैक्षिक जो स्थानीय समुदाय हैं उनमें कौन आ जाता है, माता पिता आ जाएंगे, हेड मास्टर या टीचर भी आ जाते हैं। तो ये सारे आपके लोकल कम्युनिटी में, या फिर इसके अलावा जो कई सारे एसोसिएशन हैं जो कि हम आगे के चैप्टर में पढ़ेंगे, PTA, parent teacher association, mother teacher association, इनका भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, ये देखिए मैंने पॉइंट वाइज क्वेश्चन ही बना दिया है, इनको बस आपको याद करना है या समझना है, याद भी करने की ज़रूरत नहीं है, ऑप्शन देखेंगे तो कर लेंगे। समुदाय के कुछ लक्षण जो शिक्षा को प्रभावित करते हैं, जो कम्युनिटी के कौन से ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो एजुकेशन को प्रभावित करते हैं। सबसे पहला सामाजिक जनसांख्यिकी तथा जाति संगठन। समाज में जो, जो लोगों का कंपोजिशन है, कैसे कास्ट बटा हुआ है, ये कैसे लोग, लोग रह रहे हैं अलग-अलग, मतलब उनका जो डिवीज़न है समाज में होते हुए भी, इस ये शिक्षा को प्रभावित करता है। विश्वास प्रणाली, उनका जो बिलीफ सिस्टम है वो प्रभावित करता है। मान लीजिए वो किसी चीज़ को मानते हैं तो वो मतलब बहुत अफेक्ट करता है। अगर मान लीजिए अंधविश्वास को मान रहे हैं तो वहाँ पे एजुकेशन को काफ़ी ज़्यादा मतलब बढ़ने नहीं दिया जाएगा, इस तरीके से काफ़ी चीज़ें होती हैं। रीति और परंपरा, कुछ कस्टम्स एंड ट्रेडिशन होते हैं, कहीं कहीं पे ऐसा होता है कि कहा जाता है कि अगर पढ़ लिख जाएंगे तो वो हमारे भगवान के प्रति निरादर हो जाएगा, इस तरीके से भी कई सारे रीति रिवाज देखे गए हैं। लिंग भूमिका, जेंडर रोल्स के बारे में तो अच्छे से पता है कि महिलाओं को तो पढ़ने ही नहीं दिया जाना है, ऐसे कुछ एक ये लिंग भूमिकाएँ होती हैं कि वो घर का काम करने के लिए बनी हुई हैं। तो ये समाज के कुछ लक्षण हैं, समुदाय के कुछ लक्षण हैं जो शिक्षा को ही तो प्रभावित कर रहे हैं। थर्ड फोर्थ सॉरी फिफ्थ वन है अशक्तों के प्रति प्रत्यक्ष ज्ञान। जो डिसेबल्ड है उनके प्रति भी कुछ ना कुछ इनके रूल्स वगैरह होते हैं जिसकी वजह से ये शिक्षा को प्रभावित होता है। और असहाय असहाय और सीमांत लोग समुदाय में निर्णय निर्माण प्रक्रिया, मतलब जो असहाय और सीमांत लोग होते हैं, जो थोड़े से दूर दूर रहते हैं, उनकी, उनका जो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस होता है वो भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कैस कि एजुकेशन को प्रभावित करने में। तो ये सारे आपके पॉइंट हो गए यहाँ से। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन ऐसे कि स्थानीय लोगों की भागीदारी के उदाहरण या कुछ परियोजनाएँ बताइए। तो मैंने यहाँ पे डिटेल में इसलिए नहीं लिखा, डिटेल में था भी नहीं इस चैप्टर में वैसे तो, लेकिन क्योंकि हम इसके बारे में जो प्रोजेक्ट है इनके बारे में ऑलरेडी आई थिंक मैं 501 या 506 में हम इसको पढ़ चुके हैं, तो वहाँ से आप अब की बार कमेंट करके बताएंगे कब आया था, क्योंकि मैंने यहाँ लिखा नहीं है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि कैसे लोकल जो पीपल हैं वो कैसे पार्टिसिपेशन करते हैं शिक्षा के क्षेत्र में। तो एक हो जाएगा शिक्षाकर्मी परियोजना। शिक्षाकर्मी परियोजना कब आई थी कमेंट करके बताइएगा, मैंने पढ़ाया इसको डिटेल में। ठीक है, अब यहाँ पे ये है कब की, ये कहाँ की है, राजस्थान की है। इसमें होता क्या है, इसमें ऐसा होता है कि ये पहले आई क्यों, उसका रीज़न हम समझते हैं। इसका रीज़न है कि मान लीजिए कोई स्कूल है, वहाँ पे टीचर भी है, लेकिन वो टीचर रेगुलर नहीं है, वो एबसेंट बहुत करता है। तो जो टीचर के अनु अनुपस्थिति, एबसेंटी की समस्या को कम करने के लिए ये परियोजना लाई गई, शिक्षा कर्मी प्रोजेक्ट एस के पी। ठीक है, अब इसमें हुआ क्या, इसमें इन्होंने दो साधारण जो ग्रामीण हैं, जो नॉर्मल ऑर्डिनरी विलेजर हैं, थोड़ा बहुत पढ़े लिखे, अब कितना पढ़े लिखे वो भी देख सकते हैं यहाँ पे, या मैंने डिब्बे में लिखा हुआ है कि वुमेन कितनी होनी चाहिए क्लास फिफ्थ तक, और मतलब क्लास फिफ्थ तक पढ़ी है तो चलेगा, और ज़्यादा पढ़ी तो और अच्छा है, और मैन क्लास एट तक पढ़े हैं तो चलेगा। ठीक है, उनको हायर किया जाता था प्राइमरी टीचर की जगह पे, जो टीचर बहुत एबसेंट करता था उनकी जगह पे। ठीक है, तो शिक्षाकर्मी परियोजना समझ में आया ना, यहाँ पे लोकल लोगों का ही तो पार्टिसिपेशन है। नेक्स्ट है महिला सहयोगी। तो महिला सहयोगी में क्या होता था कि जो बहुत दूर दराज के इलाके होते थे, मुश्किल क्षेत्र जो होते थे, वहाँ के विद्यालयों में जो गर्ल्स और सिबलिंग्स होते हैं, जो उनके जो लड़कियाँ होती थी, उनकी सिक्योरिटी के लिए, उनकी सुरक्षा के लिए कुछ वृद्ध महिलाओं को नियुक्त किया जाता था। ये अब एक ये कुछ नया है, प्रोपेल क्या है, अभी ऐसे ही आ जाएगा कि प्रोपेल क्या है। तो प्रोपेल एक एक्शन रिसर्च प्रोजेक्ट है, ठीक है, क्रिया रिसर्च अनुसंधान प्रोजेक्ट है ये, जो ग्रामीण समुदाय को प्राथमिक विद्यालयों की रूपरेखा बनाने में आगे बढ़ाता है। मतलब ये एक रिसर्च प्रोजेक्ट है जिसमें क्या करते हैं, जो ग्रामीण, जो रूरल कम्युनिटी के लोग हैं, वो प्राथमिक विद्यालय, जो प्राइमरी स्कूल है उसकी रूपरेखा या इसको कैसे मैनेज करना है उनमें उनकी भागीदारी को बढ़ाता है। तो प्रोपेल याद रखिएगा, प्रोपेल में क्या होता है कि गांव का जो कम्युनिटी है, ग्रामीण कम्युनिटी है, वो स्कूल को अच्छे से चलाने में मदद करते हैं। ये पूरा एक प्रोजेक्ट है। लोक जम्बिश, लोक जम्बिश कहाँ की है कमेंट करके बताइएगा। यहाँ डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं क्योंकि इससे पहले हम इसको पढ़ चुके हैं। सर्व शिक्षा अभियान कब आया था ये भी कमेंट करके बताइएगा। सर्व शिक्षा अभियान के बारे में भी फोर्थ यूनिट है हमारी, इसीलिए मैंने और नहीं लिखा कि उसमें हम जानेंगे ही कि कैसे इनकी भागीदारी बहुत ज़्यादा रही थी जो लोकल पीपल हैं उनकी, और बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है सर्व शिक्षा अभियान को इसके जो टारगेट इनके गोल्स को अचीव करने में ये जो लोकल कम्युनिटी है उसने। अब हम नेक्स्ट टॉपिक जानते हैं कि सामुदायिक भाषा अधिगम क्या है। सामुदायिक भाषा अधिगम कम्युनिटी लैंग्वेज लर्निंग CLL, यह एक उपागम है, ये एक अप्रोच है जिसमें विद्यार्थी भाषा के जिन पहलुओं को सीखना चाहते हैं वे एक साथ कार्य करते हैं। मतलब अगर किसी लैंग्वेज के किस, कोई एस्पेक्ट को वो जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो उस टॉपिक पे वो एक साथ काम करते हैं। इसको बोलते हैं कम्युनिटी लर्निंग लैंग्वेज लर्निंग, ठीक है। अब यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे मैंने लिखा नहीं कि कैसे जो भाषा, भाषा पे कैसे समुदाय का प्रभाव पड़ता है। भाई भाषा पे बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है क्योंकि बच्चा स्टार्टिंग कहाँ से करेगा, अपने परिवार से करेगा। परिवार किसका हिस्सा है, समुदाय का हिस्सा है, तो वो सीखेगा तो स्टार्टिंग में समुदाय से ही ना। तो शुरुआत में मातृभाषा से ही उसकी पढ़ाई स्टार्ट होती है और होती कहाँ से है, समुदाय से ही, ठीक। नेक्स्ट है बच्चों को के अधिकारों के सम्मेलन, जो बच्चों का समिट हुआ था, अधिकारों का समिट हुआ था, यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन या बहुत सारे समिट हुए हैं, उनमें अनुच्छेद 29 क्या कहता है। अनुच्छेद 29 कहता है, ये हमारे संविधान का अनुच्छेद नहीं है, ये किसका है, बच्चों के अधिकारों के सम्मेलन का अनुच्छेद है। इसमें बच्चों के शिक्षा, बच्चों के अभिभावकों को अपनी अपनी सांस्कृतिक पहचान, भाषा मूल्यों के प्रति आदर के विकास के लिए निर्देशित होनी चाहिए। यानी कि बच्चों की शिक्षा जो है वो उनकी जो संस्कृति है, उनकी भाषा और मूल्यों के प्रति सम्मान के साथ उसको, के विकास के साथ उसको दिया जाना चाहिए उनके अभिभावकों के द्वारा। ये बच्चों का एक अधिकार है कि हम उनकी संस्कृति से वंचित ना करें, उनकी भाषा, उनकी जो मातृभाषा है, उनके जो मूल्य हैं, उनकी वैल्यूज़ जो उनके समुदाय की हैं, उनसे हम वंचित नहीं कर सकते, ठीक है। अब हम जानते हैं लाइफ स्किल, जो सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है इस यूनिट का। लाइफ स्किल होती क्या है, सबसे पहली बात, अनुकूल एवं सकारात्मक व्यवहार के लिए योग्यताएं हैं जो व्यक्ति को दैनिक जीवन के मांगों और चुनौतियों का सामना करने में समर्थ बनाना। बहुत शुद्ध हिंदी है लेकिन समझ लेते हैं इसको। मतलब आपको अच्छी खासी लाइफ जी सको, उस लाइफ जो लाइफ में आने वाली बहुत सारी चुनौती, चैलेंजेस हैं, बहुत सारी डिमांड्स हैं, उनको पूरा करने के लिए आपके पास कुछ स्किल्स होनी चाहिए। उन्हीं स्किल्स को बोलते हैं लाइफ स्किल्स। जीवन कौशल, जीवन जीने के लिए आपके पास स्किल्स का होना ही कहलाता है लाइफ स्किल। ईजी है, डेफिनेशन नहीं आनी है, बस समझने के लिए था कि आपकी डेली लाइफ में इनकी ज़रूरत पड़ती है। अब लाइफ स्किल को ब्रॉडली तीन भागों में बांटा गया है, ये मैंने बादल बना दी है।
<laughs> ये इसको ब्रॉडली अगर पूछा जाए कितने टाइप की होती हैं लाइफ स्किल, तीन टाइप की। अगर पूछा जाए कोर कितनी होती हैं, मुख्य कितनी होती हैं, तो दस होती हैं, याद रखिएगा। अब ये जो तीन है, इन्हीं तीन के ही फिर फर्दर वो दस पार्ट बनेंगे। कैसे? पहला अगर यहाँ से शुरुआत करते हैं, सोशल स्किल। सोशल स्किल सामाजिक कौशल हो जाता है। दूसरा है चिंतन कौशल, थिंकिंग स्किल। थर्ड है इमोशनल स्किल, संवेदनात्मक कौशल। अब इनको बारी बारी से समझते हैं। दस कोर लाइफ स्किल में पहला हम थिंकिंग स्किल से जानते हैं। चिंतन कौशल, चिंतन कौशल में चार स्किल आ जाती हैं। कौन कौन सी? पहला है क्रिएटिव थिंकिंग, सृजनात्मक चिंतन। सृजनात्मक चिंतन के चार मूल तत्व होते हैं। हमने क्रिएटिव थिंकिंग को डिटेल में पढ़ा है। यहाँ पे चार मेन कंपोनेंट्स कौन कौन से हैं? फ्लुएंसी, फ्लेक्सिबिलिटी, ओरिजिनलिटी, एलोबरेशन। अगर यूपी टेट का एग्जाम दिया है तो आपने ये क्वेश्चन देखा होगा, रिपीट हुआ है बहुत बार वहाँ पे। तो यहाँ पे सृजनात्मकता के चार कंपोनेंट, चार घटक कौन कौन से होते हैं? प्रवाहता, फ्लुएंसी, लचीलापन, मौलिकता और प्रवाह। ठीक है, तो ये आपका यहाँ प्रवाह नहीं होगा, ठीक है, एलोबरे विस्तार होगा यहाँ पे, ठीक है, ये थोड़ा सा अपडेट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है creative critical thinking. Critical thinking क्या होता है? विवेचनात्मक चिंतन। विवेचनात्मक चिंतन में क्या हो जाता है, ये आपके देखिए ये स्किल्स होनी चाहिए कि आप क्रिएटिव थिंकिंग कर सको, आप क्रिटिकल थिंकिंग कर सको। क्रिटिकल थिंकिंग में आपके पास जो सूचना है उसका आप विश्लेषण कर सको, उसको आप एनालिसिस कर सको, उसके अकॉर्डिंग आप उसका मूल्यांकन कर सको और फिर आप उसको यूज़ करो। ठीक है, ये अगर आपके पास ये थिंकिंग है तो आप आसानी से आपके पास जो इन्फॉर्मेशन है उसका आप विश्लेषण कर ले जाओगे। फिर डिसीजन मेकिंग में तो ये स्किल होनी चाहिए कि आपको डिसीजन, आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, लेकिन उनमें से आपको ये डिसाइड करना है कि मैं ये ही क्यों करूँ, तो ये आपको पता होना चाहिए क्यों, उस, उस क्यों का आंसर आपके पास होगा जब आपके पास ये सारी स्किल्स होती हैं तो। ठीक है, ये एक स्किल है बाय the way. तो डिसीजन मेकिंग स्किल हो गई। प्रॉब्लम सॉल्विंग, आपके पास बहुत सारी प्रॉब्लम है उनको सॉल्व करने के लिए। कंट्रोल प्रॉब्लम, देखिए अब यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल क्या करती है, जो समस्या समाधान कौशल है, ये ना सिर्फ आपकी प्रॉब्लम को कंट्रोल करता है, आपके पास जो समस्या आई है उसको कंट्रोल करता है, बल्कि उसको एक, एक अपॉर्चुनिटी में भी चेंज करता है। टर्न देम टू अपॉर्चुनिटी, उसको एक, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी में बदल सकते हैं अगर आपके पास ये स्किल है तो। सोशल स्किल, सोशल स्किल के बारे में जानते हैं। जो सामाजिक कौशल है, सामाजिक कौशल में स्व जागरूकता, आप पहली बात तो अपने खुद के बारे में ही जागरूक हो, आपकी अच्छाइयाँ, आपकी कमियाँ, ना सिर्फ अच्छाइयाँ बल्कि आपको अपनी कमियों के बारे में पता होनी चाहिए, आपकी वीकनेस क्या है, ठीक है, आप कहाँ पे डर रहे हो, कहाँ पे आप अच्छा कर रहे हो, किस पॉइंट पे आप अच्छा कर रहे हो, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए आपकी पर्सनैलिटी के बारे में, तो ये आपकी सोशल स्किल हो जाती है। दूसरा इफेक्टिव कम्युनिकेशन, अगर सोशली हम बात करें तो आप अपनी बातों को सामने वाले को ढंग से इफेक्टिवली आप समझा सको, ये स्किल का होना बहुत इंपॉर्टेंट है। इंटरपर्सनल स्किल, इंटरपर्सनल स्किल मतलब आप दूसरों को समझ सको। देखिए बात को पहुंचाना अलग बात है, लेकिन दूसरे को समझना, तभी तो आप एक रिलेशन बैठा पाओगे ना सामने वाले से, तो अंत अंतर्व्यक्तिक संबंध बैठा पाना। एम्पैथी, दूसरों की जो सिचुएशन है उसके प्रति आप एम्पैथी ला पाएँ। जैसे अगर कोई इंसान पीड़ित है या फिर कोई परेशान है तो उसके प्रति आपके अंदर तदनुभूति होना, ये सारी आपके मतलब आप समझ रहे हो कि हम लोग कहते नहीं है कि हम आपकी भावनाओं को समझ रहे हैं या फिर हम समझ रहे हैं ये सिचुएशन कैसे कितना मुश्किल होता है, तो वो चीज़ें हम समझ सकें, ये आपकी हो जाती हैं सोशल स्किल्स। अब आता है लास्ट वन, इमोशनल स्किल, जो संवेदनात्मक कौशल, कोपिंग विथ इमोशंस, संवेदनाओं से जूझना, जो बहुत सारे इमोशंस आते हैं माइंड में, उनसे जूझने के लिए आप सक्षम हो सको। बहुत सारे आते हैं, तो ज़रूरी नहीं कि आपके अच्छे ही आ रहे हैं, कुछ बुरे आते हैं, तो उस टाइम पे कहते हैं कि हम डिप्रेस हो गए, तो उस समय आपके पास ये स्किल की कमी है। तो इन स्किल्स को अगर आप डेवलप करोगे तो आप उनको आसानी से उस प्रॉब्लम से आप बाहर निकल पाओगे। कोपिंग विथ स्ट्रेस, अगर तनाव आ जाता है एग्जाम्स के टाइम पे, एग्जाम प्रेशर आ जाता है, बहुत सारी लाइफ में बहुत सारे तनाव होते हैं, अब तो तनाव का रीज़न बहुत सारे हैं आज के टाइम में, तो उनसे जूझना, उनसे उनको उनसे बाहर निकलना या उनको हैंडल करना, ये भी एक स्किल होती है। तो ये आपके हो गए टोटल दस स्किल। आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल रही होगी। और बहुत इसमें वीडियो में कुछ एक स्टोरी भी थी, लेकिन वो सिर्फ ऐसे ही अगर पढ़ना चाहें तो पढ़ लें, लेकिन वहाँ से क्वेश्चन आता नहीं है। हम सिर्फ इस इस अकॉर्डिंग तैयार कर रहे हैं कि आपके एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से ये नोट्स इंपॉर्टेंट हो और कम टाइम में आप रिवाइज़ कर सको, मल्टीपल टाइम रिवाइज़ कर सको, ठीक है। कुछ लोग के ऐसे भी कमेंट आते हैं कि मैम थोड़ी बड़ी क्लास रखा करें। मैं ज़बरदस्ती की बड़ी क्लास नहीं रख सकती, ठीक है। अगर चालीस पेज का है एक बुक तो उसको मैं तीन पेज में कवर कर दे रही हूँ, इससे छोटा नोट्स आपको क्या चाहिए, है ना। तो उन नोट्स को आपका केवल काम ये है कि आपको नोट्स मिल रहे हैं, आप पहले वीडियो सुने, हो सके तो मल्टीपल टाइम रिवाइज़ करें, पीडीएफ पढ़ना चाहें पीडीएफ पढ़ें, फिर आपको रिवीजन करना है तो वीडियो सुन सकते हैं। तो आई थिंक ज़्यादा आज ज्ञान हो गया <laughs> लेकिन चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। So thank you.